हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल Technical study 91 में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं Cg of solid figures. तो आपके कुछ solid figures जो होते हैं उनके सीजी कैसे निकालते हैं, ठीक है, उनके हमें फार्मूले पता होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। जो हमारे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन होंगे वो हम करेंगे भी। जैसे सपोज सबसे पहले आपका स्फीयर है, इसका हमें निकालना है सीजी कहाँ होता है। देखिए सीजी स्फीयर जो है आपका ये 3D figure है, ये सारे हम जो बनाएंगे solid figures का मतलब यहाँ पर 3D figures से है। और जो हमने पीछे देखा था वो हमारा 2D figures थे, यानी लेमिना जो होते हैं हमारे 2D figures होते हैं। क्लियर हो रही है आप लोगों को बात, दिखाई दे रहा है? तो देखिए इसका थोड़ी सी इसमें फीलिंग देने के लिए कि 3D है, ठीक। तो इसका सीजी कहीं इसके बिल्कुल बीचों बीच में ही होगा। क्लियर आपको दिखाई दे रहा है? तो अंदर अंदर हम इसका बनाएंगे यहाँ पर एक्स बार और यहाँ पर वाई बार। तो यहाँ पर देखो यहाँ अंदर दिखाना आप अगर देख पाएँ तो ये एक्स बार है और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये वाई बार है। देखिए वाई बार ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है हर जगह, सारी जगह वाई बार ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए हम वाई बार पर ज़्यादा अपना ध्यान देंगे, क्योंकि सिमेट्रिकल फिगर्स हमें मिलते हैं वो आपके एक्स और वाई एक्सिस के अबाउट ज़्यादातर मिलते हैं, वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल, ठीक है। सीजी इसका देख लेते हैं क्या होता है। तो बिल्कुल इम्पोर्टेंट, बिल्कुल सिंपली है, इसमें कुछ है ही नहीं। तो सीजी आपका देखिए एक्स बार जो होता है वो भी आपका रेडियस ही है, यानी डी बाई टू ही है, और वाई बार भी आपका डी बाई टू ही है। यहाँ पर केवल मुझे लेने का इसका मतलब पर्पस ये था कि यहाँ से आपको वॉल्यूम सबके याद होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो चार बट्टे तीन पाई आर क्यूब होता है, आपको पता है। आप इसे डी आपको दिया हुआ तो आप आर निकाल सकते हैं बहुत आराम से, ठीक है। अब नेक्स्ट हम solid figure अपना देख लेते हैं, that is hemisphere. Hemisphere, ठीक है। अब देखिए हेमीस्फीयर जो होगा हमारा दिखाई दे रहा है आपको, तो ये यहाँ पर हमारी ये तो नीचे सबसे नीचे वाली लाइन हो गई है, बेसमेंट हो गया इसका, क्लियर है। तो देखिए इसका जो सीजी होता है वो कहीं इसके अंदर ही होगा, जैसे बॉल को आप आधा बीच से काट दें, कुछ ऐसा फीलिंग आप लाइए अपने अंदर। तो इसके लिए देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये तो आपकी एक्स बार हो जाएगी, जो कि इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। आप एक्स बार आप डायरेक्ट बता सकते हैं, इसका रेडियस ही होगा यहाँ से लेके यहाँ तक। लेकिन ये जो डिस्टेंस है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी वाई बार।
ठीक, जैसे हमने पीछे देखा था सेमी सर्किल में उसमें four R upon three pi हो रहा था, यहाँ पर होता थ्री आर अपॉन एट। तो बाई बार का ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें थ्री आर अपॉन एट। ठीक है, आप इसे बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, three R upon eight. Clear हो रहा है। अब एक्स बार तो आपका सिंपल ही है बिल्कुल ही, इसमें तो कुछ है ही नहीं, आर ही हो जाएगा या डी बाई टू हम कह देंगे। तो इसका वॉल्यूम इसका आधा हो जाएगा और क्या, तो हाफ चार, यहाँ पे देखिए चार बटे तीन, मैंने पाई बटे तीन लिख दिया, चार बटे तीन होता है, बोला चार बटे तीन ही होगा मैंने, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। क्लियर हो रही बात। अब देखिए नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा, नेक्स्ट है हमारा सिलेंडर। देखिए जो सिलेंडर होता है तो सिलेंडर का आपको फिगर पता ही है, इतना कोई टफ नहीं है, बेलन जिसे हम लोग कहते हैं हिंदी में। ठीक, तो आपको देखिए यहाँ से जी आपको रेडियस यहाँ पर दे रखा था पहले, ये रेडियस आपको दे रखा था, तो कुछ तो आपको गिवन हो गई स्टार्टिंग में। तो ऐसी इसमें भी आपको यहाँ से रेडियस दे रखा है इसका, और ये आपको हाइट दे रखी है इसकी समथिंग एच, दिखाई दे रहा है शायद आज आपको। ठीक है, तो इसका भी आप आराम से निकाल सकते हैं सी जी, इसका सी जी इसके बीच में ही होगा। और फिर मैं वही वाली बात कहूँगा, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस जो है एक्स बार है और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस जो है वाई बार है। ये आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है इसमें एक्स बार वाई बार क्या होंगे। तो पहले मैं वाई बार का फार्मूला लिखता हूँ यहाँ पर एच बाई टू, और एक्स बार का फार्मूला भी आपको दिखाई दे रहा है, डी बाई टू कह दो या रेडियस कह दो। ठीक है, वॉल्यूम आपको पता है क्या होता है बेलन का, पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, केवल आपको वॉल्यूम बताने के हिसाब से मैंने ये वीडियो बनाया है, वॉल्यूम आपको पता होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब नेक्स्ट हमारा लास्ट जो है हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, दैट इज़ कोन। कोन, ठीक है, कोन का मतलब आपको पता है शंकु जिसे हम लोग कहते हैं। ठीक है, क्लियर हो रही बात, शंकु ही कहते हैं हम इसे। तो अब देखिए यहाँ से इसका फिगर जो बनेगा, जैसे हमारी टोपी होती है ना, बर्थडे में टोपी जो पहनते हैं बच्चे, या आइसक्रीम का जो कोन होता है दैट इज़ शंकु। तो ये इसका बेसमेंट हो गया मेरे भाई। तो यहाँ से आपको कुछ चीज़ें ज़रूर दी रखी होंगी। सपोज दैट यहाँ से इसका ये जो दे रखा है, ये आपको रेडियस दे रखा है समथिंग आर, आई थिंक देख रहा है आप, दिखाई दे रहा है आपको, और ये आपको दे रखा है एच। क्लियर है बात आपको। तो इसका जो सी जी होगा वो कहीं, ये देखिए इसके हम बिल्कुल एक बीच में सेक्शन लाइन बना लेते हैं इसकी, यहाँ कहीं इसका सी जी होगा तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये आपकी वाई बार है, और ये आपकी यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस जो है ये आपकी एक्स बार है। दिखाई दे रहा है शायद आपको। तो देखिए इसका जो वाई बार का फार्मूला है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is H by four. उधर आपने ट्रायंगल में देखा था वो एच बाई थ्री था, ठीक है, यहाँ पर एच बाई फोर है, देख पा रहे हैं आप लोग। अब इसका एक्स बार तो बहुत ही सिंपल है, एक्स बार तो साफ दिखाई दे रहा है कि हमारा रेडियस हो जाएगा या डायमीटर का आधा हो जाएगा। वॉल्यूम का फार्मूला क्या होता है इसका सर, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, क्यों भाई? तो आई थिंक आपको बात यहाँ पर समझ में आ पा रही है कि इनके हमें वॉल्यूम के किस तरीके से निकालने हैं। क्लियर हो रही है बात आपको? अब देखिए इनके जो फार्मूले हैं वो एक, एक बार आप फटाफट देख लीजिए, आपने पीछे वाले वीडियो में देखे थे। तो फार्मूले जो इनके हैं तो आपको पता है कि प्लेन फिगर्स के लिए जो हम एक्स बार वाई बार निकालते हैं, एक्स बार निकालते हैं और वाई बार निकालते हैं प्लेन फिगर्स के लिए, उसका फार्मूला क्या होता है, तो A one by one, A one X one, X के लिए निकालना है तो A one X one plus A two X two plus A N X N upon A one plus A two plus A three. बात समझ में आ पा रही है आपको? इसी तरीके से वाई बार का फार्मूला निकालेंगे तो A one by one plus A two by two plus A N by N upon A one plus A two plus A three plus A N. ये हमने जो निकाला था फार्मूले दोनों, ये हमारे किसके लिए थे, ये हमारे 2D figures के लिए थे, ठीक है। यहाँ पर एरिया है ये इंडिविजुअल्स जिन्हें हम अलग-अलग सेक्शंस में काट लेंगे, ठीक है। एक साथ जो आपके फिगर आएंगे तब उनके सीजी कैसे निकाले जाएंगे। अब इसी तरीके से 3D figures के लिए आपको जो लगाना है वो उसके लिए फार्मूले आपको पता है। एक्स बार का फार्मूला हमें जो लगाना है वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, V one X one plus V two X two. ये वाला चीज़ हमने अभी देखी नहीं थी इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, आपने वेट वाला देखा था, यहाँ वॉल्यूम वाला आ गया। इसी तरीके से वी एन एक्स एन, ये वॉल्यूम्स हैं, ठीक है। V one V two, V one plus V two plus V N. इसी तरीके से बाई बार निकाल लेंगे हम लोग, V one by one plus V two by two. ये एक्स वन बाई वन वो ही हैं जो अभी हमने पीछे फार्मूले में देखे थे, एक्स बार वाई बार, ठीक है। उसे हम इंडिविजुअल्स के लिए जब बात करेंगे तो एक्स वन बाई वन कहेंगे। V N by N upon V one plus V two plus वी एन, ठीक है, प्लस वी एन तक। आई थिंक आपको दिखाई दे रहा है। तो ये जो हमारा फार्मूला है ये आपका Solid figures के लिए है, 3-D figures के लिए। आई थिंक आप बात समझ पा रहे हैं। यहाँ पर V one, V two, V three क्या है, ये आपके इंडिविजुअल्स वॉल्यूम्स हैं, मतलब कई सारे डायग्राम अगर मिलके बन जाएं, ठीक है, तो उसके लिए हम इसका यूज़ करेंगे। ठीक, जैसे आप बात समझ लीजिए, यहाँ पर कोई आपका प्लेन फिगर इस तरीके से उसने बना के दे दिया, ठीक है। अब उसने कह दिया कि इसका सीजी निकालिए, तो आपको पता है कि इसका ट्रायंगल का सीजी कुछ यहाँ होगा, इसका सीजी कुछ यहाँ होगा रेक्टेंगल का। तो कंबाइंड का सीजी निकालने के लिए आपको इनके पहले कोऑर्डिनेट्स देखने पड़ेंगे, फिर इसके कोऑर्डिनेट देखने पड़ेंगे और दोनों के एरियाज देखने पड़ेंगे, फिर हम फाइनल आंसर निकालेंगे। इस तरीके से Solid figure आपका कंबाइंड अगर वो कर दे समथिंग, उसने इस तरीके से कर दिया आपका, कोई ऊपर आपने कोन लगा दिया, नीचे सिलेंडर लगा दिया और फिर इसके नीचे एक सेमी Hemisphere चिपका दिया। तो अब इसका सीजी आपको निकालना पड़े तो क्या करेंगे आप, तो देखिए इसमें तीन फिगर्स हो गए, एक दो तीन, दिखाई दे रहा है आपको। तो तीनों के लिए आप यहाँ पर तीन बार लगाएंगे, V one X one, V two X two और वी थ्री एक्स थ्री केवल। इस तरीके से यहाँ पर ही आपका वन फिगर हो गया, ये टू फिगर हो गया। तो हम क्या करते हैं, फिगर्स में इन्हें बांट लेते हैं। तो ज़्यादातर जो 2D figures हैं उनमें आपके T section, I section, L section ये ज़्यादा पूछे जाएंगे पेपर में, ठीक है। बात समझ पा रहे हैं आप लोग। देखिए स्किप करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा वीडियो, आप मैं कोई भी बकवास की बात नहीं करता हूँ वीडियो में, आपके केवल काम की बात ही हो रही है। दिखाई दे रहा है आप लोगों को आई थिंक। चलिए ठीक है, अब हम नेक्स्ट वीडियो जो बनाएंगे वो हम देखेंगे आगे, हमारे कोई, कोई ना कोई प्रूफ देखेंगे या फिर कुछ इंपॉर्टेंट हमारे जो सवाल हैं वो वाले हम देखेंगे, ठीक है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।